कि अधिए कि हमने पाइलेट रिशाइट कर लिया था कि हम यहाद के चुनाब लड़ेंगे जोलो तरीकों नमनकन करेंगे समसे पहले हमने घुछना किया तो आज हमारे प्रत्यासिन हिलाद जी का नॉमनी सन होता है और मजबूती हम लोगा कुरहनी विधान सवा में लड़ें और आपने देखा कि यूबा को हम लोगों ने बनाया है जो कोरोना काल में बहुत ही जनता के बीच में जाके काम किये और इनका अपना विरासत रहा है इनके नाना जी चार-चार बार पुरहनी विधान सवा से विधायक रहे हैं ऐसे सक्ष है कि अकेले निर्दलिये भी करके आप समय सकते कि कुरणी विधान सवा में अपर साथ का भूम्यार समाज का एक बड़ा ताकस है बड़ा एक होट बैंक है तक्रिबन साथ हजार प्लस है और हमारा अपना पाइसिचालिश जार बोट है तो आप एक लाग भोट सा समीकरन है और इसमें हम लोग काम करेंगे और मैं उमीद करता हूं कि हर जाती धर्म के बीच में जाएं और हमारे यूबा नेता के ओपर भरुता करें और जीत के जब आएंगे तो शेट का विकास करेंगे तामाम जो भी समस्या उनसे नियाद दिलाएंगे और अईसे हमें पूरा उमीद है कि हमारी जो लरा पैसा चंदा करके समाज के लोग देंगे और इसको मजबुती चुनाप जिता के और जंता के भी सब्सक्राइब निशुत तरुपे पिछला समाज के लिए निसा समाज के लिए हक अधिकार के लिए लड़ाय लगते लगते यहां पे आएं और हमारी एक पोलिटिकल पाटी पॉल्टिकल पार्टी जो होता है और कंडिडेट जो होता हूँ भोड़ते चुनाब जीता है नहीं कि अकेले अपने दम पर तो आज अब बताईए कि अगर मैं इसे निसाद को अगर टिकर देता तो वह चुनाब पूरा हो जाता हमने यहां पर ऐसे प्रत्याशी को जिए जो देने काम किया हमने बनिया को टिकर देने काम किया हमने निसाद को टिकर देने काम किया हमने यादव को टिकर देने काम किया हमने भुम्यार को टिकर देने काम किया हमने राजपुत को टिकर देने काम किया तो पाती जो होता हूँ एक जातका नहीं होता वहर जाती धर्म को क्योंकि हम भोड जो है हर जाती धन से उमीद करते मिले तो उसी तरीके से टिकट भी हर जाती धन को दिया जाता है और मैं तो अभी वादा भी करता हूं खास करके मजभपपूर के अपरकास्ट भुम्यार समाज से कि आप पे हम भरोसा की हैं आप मुझे पुरा यकीन है कि कि दूगा पूरे विहार में एक सीट लोगत रहा हम भुम्यार समाज को लड़ाएंगे अगर हमारा किसी पार्टी से वाइसे तो अब देुद्वार में हमारा कम से कम 10 सिट पर गटबंधन होगा हम अगर एक सिट पर गटबंदन होगा तो पहला सिट होगा वह मज़ी